उपदेश देने वाले भगवत भक्तों पर वापस, ग्रीष्म सत्र वापस देवत्व की ओर, अक्टूबर 1976। पिछले 11 वर्षों में उनकी दिव्य कृपा एसी भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपाद ने शिष्यों, पत्रकारों, प्रोफेसरों और सार्वजनिक अधिकारियों के साथ कृष्ण भावनामृत पर बात करने के लिए 13 बार दुनिया की परिक्रमा की है। इस गर्मी में श्रील प्रभुपाद के अमेरिका दौरे के मुख्य अंशों का नमूना इस प्रकार है। 1 जून को श्रील प्रभुपाद लॉस एंजल्स पहुंचे और उन्होंने डेट्रॉइट जाने से पहले इस्कॉन के विश्व मुख्यालय में 10 दिन बिताए। डेट्रॉइट के इस्कॉन केंद्र में उन्होंने when state university के अध्यक्ष श्री जॉर्ज गुलेन से मुलाकात की। श्री गुलेन, मुझे लगता है कि हम आत्मा की नहीं चीजों में बुरी तरह फंस गए हैं। श्रील प्रभुपाद, हाँ, भौतिक चीजें जैसे आपका शरीर या मेरा शरीर अस्थायी हैं, वे टिकेंगे नहीं। शरीर ने एक निश्चित तिथि पर जन्म लिया है, यह एक निश्चित संख्या में वर्षों तक टिकेगा और फिर यह समाप्त हो जाएगा। लेकिन जोश वह जारी रहेगा, यह दूसरे शरीर को स्वीकार करेगा। जिस प्रकार मैंने बाल्यावस्था का शरीर त्याग कर बालक का शरीर ग्रहण किया, फिर बाल्यावस्था का शरीर त्याग कर युवक का शरीर ग्रहण किया, उसी प्रकार मेरा वर्तमान शरीर, अब मैं बूढ़ा हो गया, शीघ्र ही समाप्त हो जाएगा और मैं दूसरा शरीर स्वीकार करूंगा। तो आत्मा शाश्वत है और शरीर अस्थायी है। हम शरीर की बहुत देखभाल कर रहे हैं और इसकी आवश्यकता है, लेकिन आत्मा के बारे में क्या? इस शिक्षा का अभाव है। श्री गुलेन, हाँ, यह सच है। श्रील प्रभुपाद, मानव शरीर विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि बिल्लियों और कुत्तों के विपरीत इसमें पूर्ण चेतना है जिसके द्वारा हम भगवान को समझ सकते हैं। इसलिए यदि हम इस विकसित चेतना का उपयोग ईश्वर और उसके साथ अपने संबंधों को समझने के लिए नहीं करते हैं, तो हम बिल्लियों और कुत्तों से बेहतर नहीं हैं। पशु और मनुष्य में यह अंतर है कि हम ईश्वर के बारे में शिक्षित हो सकते हैं, लेकिन आधुनिक शिक्षा लोगों को ईश्वर के प्रति अज्ञानता में डाल रही है। यह उन्हें बिल्लियों और कुत्तों के स्तर पर रख रहा है। और तुम कैसे बिल्लियों और कुत्तों के बीच शांति पा सकते हो? यदि तू अपने नगर के सब कुत्तों को एक साथ ले आए, तो क्या वे चैन से बैठेंगे? नहीं, यह संभव नहीं है। तो अगर हम अपने नागरिकों को बिल्लियों और कुत्तों के स्तर पर रखते हैं, तो हम शांति की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? समाज के नेताओं को कृष्ण भावनामृत या ईश्वर चेतना को अपनाना चाहिए यदि वे सभ्यता की उन्नति के बारे में गंभीर हैं। मिस्टर गुलेन, हम पब्लिक स्कूलों में ये बातें नहीं पढ़ाते हैं क्योंकि हम इनके बारे में नहीं जानते हैं। श्रील प्रभुपाद, हाँ, अब आपको तय करना है कि अज्ञानता में रहना है या इस विज्ञान को सीखना और सिखाना है। यह कृष्ण भावनामृत सांप्रदायिक नहीं है, यह पूरे मानव समाज के लिए एक विज्ञान है। श्री गुलेन, व्यक्तिगत रूप से मैं और जानना चाहता हूँ। मुझे लगता है कि यह पूरी दुनिया के लिए अच्छा है, इसकी जरूरत है। श्रील प्रभुपाद, हाँ, मानव जीवन के अवसर का उपयोग आत्म साक्षात्कार के लिए किया जाना चाहिए। यहाँ कोई विकल्प नहीं है, नहीं तो मानव जीवन बर्बाद हो जाएगा। मान लीजिए किसी व्यक्ति को अपने पिता का धन प्राप्त होने वाला है। अगर कोई उसकी जांच करता है ताकि वह न मिले, तो यह एक जघन्य कृत्य है। वास्तविक उत्तराधिकारी को इसे प्राप्त करना होगा, वह न्याय है। इसी प्रकार मनुष्य के इस मानव रूप में ईश्वर के बारे में शिक्षा प्राप्त की जा सकती है। यदि इसकी कमी है, तो मानव जीवन के मिशन को पूरा करने का अवसर चूक जाता है। फिर मृत्यु के बाद जीवन की निचली प्रजातियों में गिरने की संभावना होती है।
हालांकि कोई भी देख सकता है कि शरीर हर पल बदल रहा है, यहाँ तक उच्च शिक्षित पुरुष भी नहीं मानते कि मृत्यु के बाद भी आत्मा बनी रहती है। यदि कोई इस सरल सत्य को नहीं समझता है तो वह सज्जन भी नहीं है। विद्वान विद्वान की क्या बात करें। श्री गुलेन, धन्यवाद। 12 जून मिशिगन राज्य के कांग्रेसी जैकी वॉन काले और सफेद के बीच संबंधों को बेहतर बनाने के लिए डेट्रॉइट के आंतरिक शहर में काम करते हैं। उन्होंने श्रील प्रभुपाद से शहर की कुछ सामाजिक समस्याओं के बारे में बात की। कांग्रेसी वॉन, मैं लोगों का, खासकर गरीब लोगों का भला करने की कोशिश कर रहा हूँ। श्रील प्रभुपाद, हर कोई दूसरों की मदद करने की कोशिश करता है। बिल्ली अपने बिल्ली के बच्चे को सुरक्षा देने के लिए उत्सुक है। पक्षी अपने वंश के लिए भोजन लाते हैं और जब माँ आती है तो छोटे बच्चे बहुत खुश होते हैं। यह है भोजन, यहाँ खाना है। तो अच्छा करने की भावना जानवरों में भी होती है, लेकिन ये वास्तविक कल्याणकारी गतिविधियां नहीं हैं। पशु केवल अपने शरीर में रुचि रखते हैं, जबकि मनुष्य अपने शरीर के विस्तार में रुचि रखते हैं, पत्नी, बच्चे, समाज, समुदाय या पूरे देश। जब कोई राष्ट्रीय संकट आता है तो अलग अलग समुदाय अपने छोटे छोटे हितों को भूल जाते हैं और राष्ट्र के लिए अपने प्राणों की आहुति दे देते हैं। इस तरह प्रगति तो होती है, लेकिन यह प्रगति पूर्णता नहीं है। यदि आप किसी पेड़ की डालियों को सींचते हैं तो कोई पत्तियों को सींचता है, किसी को फल, किसी को टहनियों, यह सब अपूर्ण है। जो जड़ को सींचता है वह सिद्ध है, और जड़ ही ईश्वर है। अन्यथा सभी आंशिक प्रयास विफल होते हैं। दुनिया का इतिहास विभिन्न राष्ट्रों को अपने अलग अलग हितों के लिए प्रयास करते हुए दिखाता है और सभी अंत में असफल होते हैं। कांग्रेसी वॉन, ऐसा प्रतीत होता है कि श्वेत श्याम संबंधों को सुधारने में प्रगति धीमी है। मुझे लगता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि हम पहली चीजें पहले नहीं ले रहे हैं। श्रील प्रभुपाद, इसका मतलब है कि हम अज्ञानता में काम कर रहे हैं। हम नहीं जानते कि पहली बात क्या है। लेकिन अगर हम जड़ पर पानी डालते हैं, यानी अगर हम भगवान को अपनी गतिविधियों का केंद्र बनाते हैं, तो सब कुछ ठीक है। अन्यथा यह एक विफलता है। अमेरिका में एक आम नारा है, भगवान में हम भरोसा करते हैं, लेकिन जब तक हम वैज्ञानिक रूप से यह नहीं जानते कि ईश्वर ही एकमात्र भरोसेमंद व्यक्ति है, हम उस पर कैसे भरोसा कर सकते हैं? अगर मैं नहीं जानता कि ईश्वर क्या है, तो मैं उस पर कैसे भरोसा कर सकता हूँ? इसलिए हर चीज को वैज्ञानिक रूप से समझना चाहिए। हमें अध्ययन करना चाहिए कि ईश्वर क्या है और हमें उस पर अपना विश्वास और भरोसा कैसे रखना चाहिए। कृष्ण भावनामृत ईश्वर का यह विज्ञान सिखाता है। लोगों को ईश्वर का विज्ञान सिखाने में सरकार को हमारा सहयोग करना चाहिए। 15 जून आज श्रील प्रभुपाद ने मोनसिग्नो क्लेमेंट केन और रेव एडवर्ड एल शेउरमैन से मुलाकात की। पुजारियों ने दुनिया भर में ईश्वर चेतना की कमी के बारे में चिंता व्यक्त की। क्या युवा बेहतर के लिए अपना जीवन बदलना शुरू कर रहे हैं? श्रील प्रभुपाद ने इस प्रश्न पर रेवरेंड एडवर्ड एल शेउरमैन के साथ चर्चा की।
श्रील प्रभुपाद, सामान्य तौर पर लोग ईश्वर चेतना से बाहर होते हैं, क्या ऐसा नहीं है? MSGRKN, हाँ, मैं सहमत हूँ। ईश्वर की चेतना निश्चित रूप से क्षीण हो रही है। भगवान के बारे में बोलना भी मुश्किल है, सुनने को तैयार नहीं है। श्रील प्रभुपाद, लोग इस स्थिति में क्यों आए हैं? वे भगवान के बारे में सुनने के लिए भी तैयार नहीं हैं। बोस्टन में एक पुजारी ने मुझसे कहा, आपके शिष्य ईसाई और यहूदी परिवारों से आते हैं, फिर भी वे हमारे चर्च में नहीं आ रहे थे। उन्होंने कभी भगवान के बारे में नहीं पूछा। लेकिन अब वही लड़के लड़कियां भगवान के पीछे पागल हैं। लॉस एंजल्स में हमने एक बड़ा चर्च खरीदा। यह खाली था, कोई नहीं आ रहा था। लेकिन अब, हालांकि चर्च वही है और लोग वही हैं, लॉस एंजल्स के निवासी, यह हमेशा पैक किया जाता है। MSGRKN, उम्मीद है यह एक संकेत है कि युवा बेहतर के लिए अपने जीवन को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। भक्त, कृष्ण भावनामृत हमें आकर्षित क्यों करता है, जबकि पश्चिमी धर्म ने नहीं किया? इसका कारण यह है कि श्रील प्रभुपाद सर्वोच्च व्यक्ति के बारे में विशिष्ट जानकारी दे रहे हैं। न केवल भगवान महान हैं, बल्कि भगवान कैसे महान हैं, उनका नाम क्या है, उनका रूप क्या है। आमतौर पर इस जानकारी की कमी है, लेकिन वैदिक ग्रंथ ईश्वर के बारे में विशेष जानकारी देते हैं। MSGRKN, भगवान कई तरीकों से खुद को हमारे सामने प्रकट करते हैं, लेकिन बहुत से लोग उन्हें देखना नहीं चाहते हैं। श्रील प्रभुपाद, भगवद गीता 7.28 में एक श्लोक है जो कहता है कि जो लोग पापी जीवन के आदी हैं वे ईश्वर को नहीं समझ सकते हैं, इसलिए पाप कर्मों को रोकना चाहिए। यदि आप लोगों को उनकी पापपूर्ण गतिविधियों को जारी रखने की अनुमति देते हैं, तो आप उनसे परमेश्वर को समझने की अपेक्षा कैसे कर सकते हैं? आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि परमेश्वर उन पर प्रकट होगा? यह संभव नहीं है। फादर शुअरमैन, हाँ, मैं सहमत हूँ। हम भी पाप को उस रूप में देखते हैं जो हमें परमेश्वर से अलग करता है। श्रील प्रभुपाद, हाँ, क्योंकि लोग पापी गतिविधियों में उलझे हुए हैं, वे भगवान को समझने में असमर्थ हैं। और मानव समाज में सबसे बुरे पापों में से एक पशु हत्या है। श्रीमद् भागवत 10.14 में एक श्लोक है जिसमें कहा गया है, भगवान की महिमा मुक्त व्यक्ति द्वारा की जाती है। ऐसा महिमामंडन बहुत ही शानदार है। इसलिए पशु हत्यारे को छोड़कर कौन यहोवा की महिमा से दूर रह सकता है? इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वह जानवरों को मारना बंद करे और एक दूसरे का सहयोग करना सीखें। भगवद गीता में कृष्ण आदेश देते हैं कि मानव समाज को चार भागों में विभाजित किया जाना चाहिए और यह कि उन्हें भगवान को समझने के लिए सहयोग करना चाहिए। जिस प्रकार हमारे शरीर में सिर, हाथ, पेट और पैर होते हैं और शरीर को बनाए रखने के लिए सभी अंग सहयोग करते हैं, उसी तरह समाज में भी एक सिर, हथियार आदि होना चाहिए। फादर शेउरमैन, तो आप बुद्धिमान पुरुषों को प्रथम श्रेणी में प्रशिक्षित करना चाहते हैं ताकि वे दूसरों को पढ़ा सकें? श्रील प्रभुपाद, हाँ, यहाँ एक प्रथम श्रेणी के व्यक्ति के गुण हैं: शांति, आत्मसंयम, तपस्या, पवित्रता, सहनशीलता, ईमानदारी, ज्ञान, ज्ञान और धार्मिकता। 18.42। फादर शेउरमैन, हाँ, ये योग्य लक्ष्य हैं। टोरंटो मंदिर में शिष्य देखते हैं कि श्रील प्रभुपाद बच्चों को कुकीज वितरित करते हैं। श्रील प्रभुपाद, तो वह संस्था कहाँ है जो यह सिखा रही है? अधिकांश संस्थान प्रौद्योगिकी पढ़ाते हैं, लेकिन अगर समाज में कोई प्रथम श्रेणी के पुरुष नहीं है, कोई दिमाग नहीं है, तो दूसरों का मार्गदर्शन कौन करेगा? हाथ और पैर?
फादर शेउरमैन, हाँ। यीशु ने कहा, पहले स्वर्ग के राज्य की खोज करो तो और सब वस्तुएं मिल जाएंगी। श्रील प्रभुपाद, यदि प्रथम श्रेणी का व्यक्ति समाज के मुखिया है तो सब कुछ ठीक से किया जाएगा। फादर शेउरमैन, दलितों, गरीबों के बारे में क्या? श्रील प्रभुपाद, एक आदमी वास्तव में गरीब होता है जब वह अज्ञानता में होता है। खान पान की समस्या दूर हो सकती है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका में इतनी जमीन खाली पड़ी है। पुरुष खाद्यान्न उगाने में नहीं लगे हैं, बल्कि उन्हें ऑटोमोबाइल बनाने के लिए डेट्रॉइट लाया जाता है। फादर शेउरमैन, आप अप्रत्यक्ष दृष्टिकोण से दुनिया की समस्याओं को ठीक करना चाहते हैं, ऐसे पुरुषों को प्रशिक्षित करके जो समाधान को अंजाम देने के लिए योग्य होंगे। हम प्रत्यक्ष, व्यक्ति से व्यक्ति सहायता, भूखों को भोजन कराने में विश्वास करते हैं। श्रील प्रभुपाद, बंगाल में हम प्रतिदिन कम से कम 1000 लोगों को भोजन की आपूर्ति कर रहे हैं। यहाँ डेट्रॉइट में और हमारे अन्य सभी केंद्रों में हम आने वाले सभी लोगों को भोजन कराते हैं। फादर शेउरमैन, तो आप प्रत्यक्ष दृष्टिकोण का भी उपयोग करते हैं। श्रील प्रभुपाद, हाँ, जो भी आता है उसे न केवल भोजन और आश्रय मिल रहा है बल्कि आध्यात्मिक शिक्षा भी मिल रही है। हम लोगों को प्रथम श्रेणी में रहना सिखा रहे हैं कि कैसे पापी गतिविधियों में फंसने से बचा जाए। मैंने इन लड़कों और लड़कियों को भारत से आयात नहीं किया है। ये सभी यहाँ भर्ती हैं। फादर शेउरमैन, आपके पूर्वी कार्यक्रम में युवा लोगों के लिए बहुत अपील है। श्रील प्रभुपाद, यह पूर्वी या पश्चिमी नहीं है। शांत हो जाना, क्या वह पूरब है या पश्चिमी? शांतिपूर्ण शांतिपूर्ण है। कृष्ण भावनामृत सबके लिए है। 16 जून, श्रील प्रभुपाद ने टोरंटो के लिए उड़ान भरी, जहां उनके शिष्यों ने हवाई अड्डे पर उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। अगले दिन टोरंटो स्टार के कैथी केर ने श्रील प्रभुपाद से यह समझाने के लिए कहा कि कृष्ण भावनामृत आंदोलन क्या है। कैथी केर, मैं समझता हूं कि आपका आंदोलन हिंदू धर्म का विस्तार है। श्रील प्रभुपाद, नहीं, यह सही नहीं है। आपको वैदिक शास्त्रों में हिंदू शब्द भी नहीं मिलेगा। वास्तविक धर्म या धर्म एक प्रकार का विश्वास नहीं है। यह सभी जीवों की शाश्वत विशेषता है। इसकी तुलना रासायनिक संरचना से की जाती है। उदाहरण के लिए, चीनी की रासायनिक संरचना इसे मीठा बनाती है। अगर कुछ तीखा है तो आप निश्चित रूप से जान सकते हैं कि वह चीनी नहीं है। इसी तरह सभी जीवों की शाश्वत विशेषता समान है, सर्वोच्च भगवान की सेवा करना, और वैदिक प्रणाली मनुष्य को जीवन के इस अंतिम लक्ष्य तक आने के लिए प्रशिक्षित करने के लिए है। उस प्रणाली को वर्णाश्रम धर्म कहा जाता है, जो धीरे धीरे एक आदर्श इंसान बनने और जीवन के लक्ष्य को समझने के लिए प्रशिक्षित करती है। यह किसी विशेष संप्रदाय या राष्ट्र के लिए नहीं है, बल्कि पूरे मानव समाज के लिए है। कैथी केर, आप लोगों को परफेक्ट बनना कैसे सिखाते हैं? श्रील प्रभुपाद, पहली बात यह है कि अपनी आध्यात्मिक पहचान को समझें, हम यह शरीर नहीं हैं। लेकिन वर्तमान में दुनिया भर में हर कोई जीवन की शारीरिक अवधारणा के अधीन है। यह भ्रांति आधुनिक सभ्यता का दोष है। वे शरीर की देखभाल कर रहे हैं, लेकिन आत्मा, शरीर के भीतर जीवित शक्ति के बारे में कोई जानकारी नहीं है। सारा मानव समाज अज्ञान में चल रहा है, इसलिए हम ज्ञान देने का प्रयास कर रहे हैं। हमारी पुस्तकों को खूब सराहा जा रहा है, हम लाखों की छपाई और वितरण कर रहे हैं।
यह हमारी सेवा है, और यह केवल हिंदुओं या ईसाइयों या मुसलमानों के लिए नहीं, बल्कि सभी मनुष्यों के लिए है। कृष्ण भावनामृत एक विज्ञान है जो सभी के लिए है। मैं हिंदू धर्म का प्रचार करने नहीं आया हूँ। ईसाइयों को हिंदुओं में बदलने का क्या फायदा? हम सभी मनुष्यों को ज्ञान में परिपूर्ण बनाना चाहते हैं। लॉस एंजल्स में गोल्डन अवतार रिकॉर्डिंग स्टूडियो में प्रभुपाद मृदंग बजाते हैं और हरे कृष्ण मंत्र का जाप करते हैं। कैथी केर, क्या ऐसा करने के एक से अधिक तरीके हैं? श्रील प्रभुपाद, केवल एक ही रास्ता है, अपनी आध्यात्मिक पहचान को महसूस करना। एक आत्मा तुम्हारे भीतर और मेरे भीतर है। आपकी त्वचा सफेद हो सकती है और मेरी रंगीन हो सकती है, लेकिन भीतर आत्मा वही है। और आत्मा को समझने की एक प्रक्रिया है। यह बहुत सरल है। तुम कभी बच्चे थे, लेकिन अब वह शरीर चला गया है। तो उस बच्चे का शव कहाँ है? आपने शरीर बदल लिया है, लेकिन आप वही हैं। लोग इस सरल सत्य को क्यों नहीं समझ पाते हैं? मान लीजिए मैं आपको इस पोशाक में देखता हूँ और अगले दिन मैं आपको दूसरी पोशाक में देखता हूँ। यदि मैं तुम्हें जानता हूँ तो मैं भ्रमित नहीं होऊंगा, मुझे पता चल जाएगा कि तुमने बस अपना पहनावा बदल दिया है। इसी तरह हम अपने शारीरिक पोशाक को बच्चे से युवावस्था में वयस्क में बदल रहे हैं। चिकित्सा विज्ञान इस बात की पुष्टि करता है कि हमारा शरीर हर पल बदल रहा है। कैथी केर, क्या इसका मतलब है कि आप अपने शरीर से इनकार करते हैं? श्रील प्रभुपाद, नहीं। आपका पहनावा महत्वहीन नहीं है, लेकिन आप अपने पहनावे से ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। कैथी केर, क्या आप कहेंगे कि आपका आंदोलन धार्मिक से ज्यादा शैक्षिकी है? श्रील प्रभुपाद, हाँ, यह शिक्षाप्रद है। यह भी एक धर्म है, लेकिन मानव निर्मित धर्म नहीं। जैसा कि मैंने समझाया है, आत्मा हर जगह एक जैसी है, जैसे चीनी एक ही है, चाहे आप यूरोप में हो या अमेरिका में। भौतिक शरीर के कारण आत्मा पीड़ित है। हम सभी को भौतिक शरीर से बाहर निकलने और मूल आध्यात्मिक शरीर में रहने का तरीका सिखा रहे हैं। कैथी केर, इस आंदोलन के प्रति इतना आकर्षण क्यों है? श्रील प्रभुपाद, क्योंकि हम वास्तविक आध्यात्मिक तथ्य दे रहे हैं। हम यह कहकर झांसा नहीं देते हैं कि ध्यान करो और भगवान बनो। कृष्ण भावनामृत इस बात का विज्ञान है कि ईश्वर को कैसे समझा जाए, स्वयं को कैसे समझा जाए और ईश्वर के साथ अपने संबंध को कैसे पुनः स्थापित किया जाए। 18 जून, मैकमास्टर विश्वविद्यालय के प्रोफेसर शिवरामन ने श्रील प्रभुपाद से पूछा, क्या आपको लगता है कि भक्ति, भगवान की भक्ति दुनिया की समस्याओं का समाधान है? यहाँ है प्रभुपाद का उत्तर। श्रील प्रभुपाद, हाँ, भक्ति आपकी स्वाभाविक स्थिति है। आप सुरक्षित हैं और भगवान रक्षक हैं। यह एक तथ्य है। आप उसकी सुरक्षा के बिना एक पल भी नहीं जी सकते। इसलिए आपकी वास्तविक पहचान यह है कि आप कृष्ण के शाश्वत सेवक हैं। भगवान और हमारे बीच का रिश्ता एक पिता और उसके बच्चों के बीच के रिश्ते की तरह है। पिता का कर्तव्य है बच्चों का पालन पोषण करना और बच्चों का कर्तव्य पिता के आज्ञाकारी रहना। यही भक्ति है। तब परिवार शांत होता है। आधुनिक सभ्यता में पिता की कमी खल रही है। वे केवल बच्चों और माता, भौतिक प्रकृति को देखते हैं। सभी समस्याओं का मूल कारण यह है कि हम पिता को याद कर रहे हैं। हमारा शोध कार्य हमें पिता को समझने में मदद नहीं कर सकता।
समझने के लिए वेदों के माध्यम से ज्ञान लेना चाहिए। यहाँ भगवद गीता में परमपिता व्यक्तिगत रूप से पढ़ाने आते हैं। कृष्ण कहते हैं, मैं परमपिता हूँ। न्यू वृंदावन कृषि समुदाय के निवासी सुबह की सैर के दौरान श्री प्रभुपाद का अभिवादन करते हैं। 21 जून श्रील प्रभुपाद न्यू वृंदावन पहुंचे, इस्कॉन के पश्चिम वर्जीनिया के माउंट्सविले में 1000 एकड़ खेत। यहाँ उनके भक्तों के लिए उनके कुछ प्रारंभिक शब्द हैं। श्रील प्रभुपाद, आधुनिक सभ्यता में प्रमुख प्रवृत्ति आर्थिक स्थिति में सुधार करना है, दूसरे शब्दों में इंद्रिय तृप्ति के स्तर में सुधार करना। जीवन के निचले स्तर जैसे जलीय जीव, कीड़े, पक्षी और जानवर केवल इंद्रिय भोग में रुचि रखते हैं, खाना, सोना, सेक्स और रक्षा। और हम गलती से सोचते हैं कि हमारे सुख का स्तर इन अन्य जीवों की तुलना में अधिक है। लेकिन किसी भी तरह की सेक्स लाइफ में, चाहे कुत्तों के बीच हो या इंसानों के बीच, आनंद एक ही है। ऐसा मत सोचो कि जब कुत्ते सार्वजनिक सड़क पर यौन जीवन का आनंद लेते हैं तो उनकी खुशी हमसे कम होती है जब हम एक आलीशान अपार्टमेंट में यौन जीवन बिताते हैं। नहीं, आनंद वही है। हम सोचते हैं कि अच्छा खाना खाने में हमारी खुशी मल खाने में सुअर की खुशी से अधिक है, लेकिन नहीं, सुअर को भी वही सुख मिल रहा है। इसलिए आर्थिक विकास आनंद की गुणवत्ता में सुधार नहीं कर सकता, यह संभव नहीं है। इसलिए आर्थिक विकास अनावश्यक है। भगवान की व्यवस्था से सब कुछ प्रदान किया जाता है। जैसा कि कोई भी देख सकता है, वह चींटी से लेकर हाथी तक सभी जानवरों का भरण पोषण कर रहा है और वे आर्थिक विकास के लिए प्रयास नहीं कर रहे हैं। तो क्या इसका मतलब यह है कि हमें काम नहीं करना है? नहीं, हमें काम करना चाहिए, लेकिन खाने, सोने, यौन जीवन और रक्षा के लिए नहीं, बल्कि हमें कृष्ण के लिए काम करना चाहिए और कृष्ण को समझने की कोशिश करनी चाहिए। मनुष्य का काम है कृष्ण को समझना। यदि आप कृष्ण को समझने की कोशिश नहीं करते हैं, लेकिन बस अपने खाने में सुधार करने की कोशिश करते हैं, तो यह सभ्यता नहीं है। कृष्ण भावनामृत आंदोलन सभ्यता के लिए एक नया जीवन प्रस्तुत कर रहा है। कृष्ण का सेवक कैसे बने, उसके बाद बाकी सब कुछ अपने आप आ जाएगा। 30 जून व्हीलिंग इंटेलिजेंसर के माइक डाबी ने श्रील प्रभुपाद के साथ उन धर्मवादियों के बारे में बात की जो ईश्वर में विश्वास नहीं करते हैं, और उन वैज्ञानिकों के बारे में जो मानते हैं कि जीवन रसायनों से आता है। व्हीलिंग इंटेलिजेंस के माइक डाबी ने श्रील प्रभुपाद के साथ उन धर्मवादियों के बारे में बात की जो ईश्वर में विश्वास नहीं करते हैं। माइक डाबी, मैं समझता हूं कि आपका आंदोलन लोगों को शिक्षित करने की कोशिश कर रहा है। श्रील प्रभुपाद, हाँ, हम अभी डेट्रॉइट से आ रहे हैं। उनके पास ऑटोमोबाइल के लिए बहुत सारे कारखाने हैं, लेकिन लोगों को सही रास्ते पर शिक्षित करने के लिए कुछ भी नहीं है। माइक डाबी, क्या ईसाई भी लोगों को आध्यात्मिक पथ पर मार्गदर्शन करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं? श्रील प्रभुपाद, ईसाई समय और परिस्थितियों के अनुसार संकल्प पारित कर रहे हैं और वे बाइबल के निर्देशों को बदल रहे हैं। उन्हें कैसे मसीह के अनुयायी कहा जा सकता है? उदाहरण के लिए, बाइबल कहती है, तू हत्या न करना, लेकिन ईसाई मार रहे हैं, वे बूचड़खाने चला रहे हैं। क्यों? यह आज्ञाओं में स्पष्ट रूप से कहा गया है, तू हत्या नहीं करेगा, तो उनकी योग्यता क्या है? अगर वे खुद कानून का उल्लंघन कर रहे हैं तो किसी का मार्गदर्शन कैसे कर सकते हैं? माइक डाबी, मैं ऐसे लोगों से मिला हूं जो खुद को ईसाई कहते हैं, लेकिन जो ईश्वर के अस्तित्व को नकारते हैं। श्रील प्रभुपाद, न केवल ईसाई बल्कि पूरी दुनिया अब भगवान को नकार रही है।
धर्म हंसी का विषय बन गया है, और यदि कोई ईश्वर के प्रति जागरूक है तो उसे मूर्ख नंबर 1 माना जाता है, बहुत उन्नत नहीं। धूर्त वैज्ञानिक इस तरह से सोचते हैं, और वे आपको यह विश्वास दिलाने के लिए झांसा देते हैं कि जीवन रसायनों से उत्पन्न होता है। लेकिन जब हम उन्हें चुनौती देते हैं, क्या आप रसायनों के साथ एक अंडा बना सकते हैं और इसे इंक्यूबेटर में तब तक रख सकते हैं जब तक कि चिकन नहीं फूटता? वे जवाब नहीं देंगे। अंडे की संरचना को कोई भी देख सकता है, थोड़ा सा सफेद और पीला पदार्थ। ऐसे कई रसायन हैं जो सफेद होते हैं और कई ऐसे होते हैं जो पीले होते हैं। हम वैज्ञानिकों को चुनौती देते हैं कि वे सही अंडे को एक अंडे में मिला दें, उसके चारों ओर एक खोल रखें और एक चिकन का उत्पादन करें। वे ऐसा नहीं कर सकते हैं और वे इसे कभी नहीं कर पाएंगे। लेकिन फिर भी वे इस बात पर जोर देते हैं कि जीवन रसायनों से आ रहा है, और लोग इस झांसे को स्वीकार करते हैं। माइक डाबी, वैज्ञानिकों का कहना है कि जीवन रसायनों से आता है, लेकिन उन्होंने इसे साबित करना शुरू नहीं किया है। श्रील प्रभुपाद, वास्तव में कोई भी समझदार व्यक्ति यह समझ सकता है कि जीवन रसायनों से उत्पन्न नहीं होता है। जीवन के स्रोत का पता लगाने के लिए उसे बस अपने शरीर का विश्लेषण करना होता है। पहला विश्लेषण श्वास है। मान लीजिए कि एक आदमी की अभी अभी मृत्यु हुई है। कोई कह सकता है क्योंकि उसकी सांस रुक गई है, वह मर चुका है, लेकिन यह श्वास क्या है? बस हवा। एक मशीन से आप उसके फेफड़ों से हवा निकाल सकते हैं, लेकिन क्या वह उसे वापस जीवन में लाएगा? इसी तरह आप किसी भी चीज का विश्लेषण कर सकते हैं, रक्त, त्वचा, मांसपेशियां, हड्डी, मल, मूत्र, लेकिन आप जीवन के स्रोत को खोजने में असफल होंगे। फिर वैज्ञानिक क्यों कहते हैं कि जीवन रसायनों का मेल है? क्या वे शरीर के सभी तत्वों को लेकर दूसरा शरीर बना सकते हैं? वे बकवास कर रहे हैं और मूर्ख लोग स्वीकार कर रहे हैं, और उन्हें करदाता की कीमत पर इसके लिए उच्च वेतन का भुगतान किया जा रहा है। अब उनका दावा है कि वे चांद पर जा चुके हैं। वे वास्तव में गए हैं या नहीं, यह संदिग्ध है, लेकिन किसी भी मामले में वे फिर से वापस क्यों आ रहे हैं? यही हमारी चुनौती है। अगर वे चांद पर गए हैं तो उन्हें वहां बसना चाहिए। वापस धरती पर क्यों आए? वहां क्यों नहीं रहते? तब अधिक जनसंख्या की समस्या हल हो जाएगी और वे अपना उद्योग शुरू कर सकते हैं, तेल के लिए ड्रिल आदि कर सकते हैं। वे ऐसा क्यों नहीं करते? वे बस अरबों डॉलर खर्च करते हैं और लोगों को यह सोचकर झांसा देते हैं कि वे चांद पर चले गए हैं, और लोग इतने संतुष्ट हैं कि अब वे मंगल की एक और यात्रा के लिए भुगतान कर रहे हैं। माइक डाबी, वैज्ञानिकों का कहना है कि चंद्रमा का वातावरण जीवन के लिए अनुपयुक्त है। श्रील प्रभुपाद, तो फिर दुष्ट वहां जाने के लिए इतना पैसा क्यों खर्च करते हैं? माइक डाबी, लोगों को प्रभावित करने के लिए। श्रील प्रभुपाद, इसका मतलब है कि वे धोखेबाज हैं और लोग इतने मूर्ख हैं कि वे उन्हें चुनौती नहीं देते। अब वे करदाताओं के खर्च पर कुछ और धूल और चट्टान वापस लाने के लिए मंगल ग्रह पर जा रहे हैं।
वे बिना कुछ लिए इतना पैसा खर्च कर रहे हैं। अगर कृष्ण भावनामृत फैलाने के लिए हमें 10वां पैसा दिया जाता तो एक पैसा भी बर्बाद नहीं होता। लेकिन नहीं, वे कुछ धूल वापस लाने के लिए लाखों डॉलर खर्च करेंगे। क्या यह बहुत समझदार सरकार है? जनता सरकार को चुनौती क्यों नहीं देती? उनके पास यह शक्ति है। जब उन्होंने पाया कि निक्सन ने उन्हें धोखा दिया है, कि उन्होंने अपनी संतुष्टि के लिए राष्ट्रपति पद पर कब्जा कर लिया है, वे उत्तेजित हो गए और उन्हें नीचे गिरा दिया। लोग अंधे हैं और उनका नेतृत्व अंध नेताओं द्वारा किया जा रहा है। परिणाम प्रलय है। एक न्यू वृंदावन निर्माण स्थल पर श्रील प्रभुपाद एक सना हुआ ग्लास खिड़की को देखते हैं। जुलाई 3। एक छोटी उड़ान के बाद श्रील प्रभुपाद वाशिंगटन DC में इस्कॉन केंद्र पहुंचे। वहां अपने क्वार्टर में उन्होंने वैज्ञानिकों के बारे में फिर से बात की, इस बार सदापुत दास, उनके PhD में से एक के साथ। शिष्यों को धारण करना। सदापुता दास, कई वैज्ञानिक दावा करते हैं कि जीवन पानी, अमोनिया और हाइड्रोकार्बन से बने एक मौलिक रासायनिक सूप के अणुओं से आता है और पराबैंगनी विकिरण से प्रभावित होता है। विकिरण द्वारा रसायनों पर लंबे समय तक बमबारी करने के बाद अमीनो एसिड फिर प्रोटीन संयोग से बनते हैं। दूसरे शब्दों में, वैज्ञानिकों का कहना है कि जीवन एक लंबे समय तक काम करने वाले आणविक बलों के संयोग का परिणाम है। श्रील प्रभुपाद, वे हमें जीवन के आने से पहले लाखों वर्ष प्रतीक्षा करवाते। लेकिन मैं व्यवहारिक रूप से देख सकता हूं कि एक पक्षी के अंडे देने के बाद एक सप्ताह के भीतर जीवन आ जाता है। एक पक्षी एक सप्ताह में जीवन बना सकता है, लेकिन एक वैज्ञानिक कहेगा, ओह नहीं, इसमें लाखों वर्ष लगते हैं। सदापुता दास, हाँ। यह सिद्धांत कि जीवन अणुओं से आता है, जीवन को अर्थहीन बना देता है, और इसलिए हमें लगता है कि आज हम समाज में जिस नैतिक पतन का अनुभव कर रहे हैं, उसका मूल कारण यही है। श्रील प्रभुपाद, हम वैज्ञानिकों की निंदा नहीं करते। हम कहते हैं, जितना चाहें उतना श्रेय लें, लेकिन ईश्वर के अस्तित्व को नकारें नहीं। आपने 747 जेट बनाया है, ठीक है, क्रेडिट ले लो, लेकिन आप मच्छर पैदा नहीं कर सकते। एक मच्छर एक पायलट के साथ एक छोटे हवाई जहाज के अलावा और कुछ नहीं है। तो बस स्वीकार करें कि एक सर्वोच्च निर्माता है। आप उसे देख नहीं सकते, लेकिन फिर भी वह मौजूद है। 5 जुलाई। मैरीलैंड विश्वविद्यालय में प्रेस्बिटेरियन मंत्री और पादरी श्री डेविड लूमिस श्रील प्रभुपाद से मिलने आए। श्रील प्रभुपाद, हमारा दर्शन यह है कि भौतिक सुख के लिए प्रयास करने से समय और ऊर्जा की हानि होती है, बिना किसी वास्तविक लाभ के। लेकिन कृष्ण भावनामृत के प्रयास से आत्म साक्षात्कार होता है, जो जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य है। भारतीय सभ्यता में ज्ञान की बहुत सारी किताबें हैं, विशाल पुस्तकालय हैं, लेकिन कारखाने और उद्योग शुरू करने का कोई निर्देश नहीं है। यह शराब, जुआ, मांसाहार और वेश्यावृत्ति ही हमें जीवन के वास्तविक व्यवसाय को भूलने में मदद करती है। श्रीमान लूमिस, मैं देख रहा हूं कि यह कमरा मनभावन है। इसे आकर्षक ढंग से सजाया गया है। तो इंद्रिय तृप्ति कब सहायक होती है? श्रील प्रभुपाद, केवल तभी जब यह अत्यंत आवश्यक हो। उदाहरण के लिए, सो जाओ। सोना आवश्यक है क्योंकि भौतिक शरीर को आराम करना चाहिए, लेकिन सोना समय की बर्बादी है। जब तक आप सोते हैं तब तक आप कोई काम नहीं कर सकते।
इसलिए नींद कम से कम लेनी चाहिए। वह है तपस्या, आध्यात्मिक जीवन की उन्नति के लिए स्वेच्छा से कुछ कठिनाई स्वीकार करना। भोजन, सोना, मैथुन और रक्षा सभी को अभ्यास से कम से कम करना चाहिए। और जितना अधिक हम इन्हें कम करते हैं, उतना ही अधिक हम आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। श्रीमान लूमिस, कुत्ते के शरीर की तुलना में मानव शरीर होना बेहतर क्यों है? श्रील प्रभुपाद, क्योंकि आप मानव शरीर का उपयोग उच्च उद्देश्य के लिए कर सकते हैं। चूंकि आपके पास मानव शरीर है, आप यहाँ बैठे हैं और मुझे सुन रहे हैं। कुत्ता आध्यात्मिक जीवन के बारे में नहीं सुन सकता। अतः मानव शरीर को परम सत्य की खोज में लगा देना चाहिए। दुर्भाग्य से आधुनिक सभ्यता में लोग केवल शरीर के आराम में रुचि रखते हैं। न्यूयॉर्क के हरे कृष्ण भवन के ऊपर श्रील प्रभुपाद अपने कुछ शिष्यों के साथ बातचीत करते हैं। 7 जुलाई, राष्ट्रीय कला संस्थान के लेखक बिल सॉबर और डॉक्टर दिनेश शर्मा ने श्रील प्रभुपाद के साथ अन्य ग्रहों की यात्रा के बारे में बात की। बिल सॉबर, मैं आपके शिष्यों से हवाई अड्डे पर मिला और मुझे उनकी बातें दिलचस्प लगीं। मैं आपसे सहमत हूं कि मानव समाज को एक ऐसी जीवन शैली अपनानी होगी जो थोड़ी सरल हो। हम अपने भौतिक संसाधनों का अनावश्यक रूप से उपयोग नहीं कर सकते हैं। साथ ही मैंने भक्तों से दूसरे ग्रहों पर जाने के बारे में भी बात की। यह, मुझे लगता है, बहुत महत्वपूर्ण है। श्रील प्रभुपाद, हाँ, अन्य ग्रहों पर जाना संभव है। आप उच्च ग्रहों पर जा सकते हैं जहां जीवन की अवधि बहुत लंबी है। हमारे 6 महीने वहां एक दिन के बराबर हैं, और वहां हर कोई ऐसे दिनों से मिलकर 10,000 साल जीवित रहता है। लेकिन वे भी मर जाते हैं, वहां भी जीवन स्थायी नहीं है। हालांकि जीवन का स्तर बहुत ऊंचा है, फिर भी जन्म, मृत्यु, बुढ़ापा और बीमारी है। लेकिन अगर आप अपने आप को आध्यात्मिक दुनिया में स्थानांतरित करते हैं, तो आपको दूसरा भौतिक शरीर नहीं मिलता है। तुम मरो मत। बिल सॉबर, क्या आपको अपने भौतिक शरीर को अन्य ग्रहों पर नहीं ले जाना है? श्रील प्रभुपाद, वह भौतिक संसार में है, लेकिन हम में से प्रत्येक के पास एक आध्यात्मिक शरीर है, बिना किसी भौतिक आवरण के। इसके साथ आप आध्यात्मिक दुनिया में स्थानांतरित हो सकते हैं। भौतिक दुनिया में सब कुछ नष्ट हो जाएगा, लेकिन एक और प्रकृति है, एक आध्यात्मिक दुनिया, जहां आपको इस भौतिक शरीर की आवश्यकता नहीं है। वहां आप अपने आध्यात्मिक शरीर में रहते हैं। इस बिंदु पर डॉक्टर शर्मा और सौबर ने अपने विचारों और दर्शन पर एक संक्षिप्त चर्चा शुरू की। तर्क से अकल्पनीय को समझने की कोशिश न करें। हम किसी भी तरह से बहस किए चले जाएं, हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकते। कृष्ण भावनामृत में हमारी प्रक्रिया सत्ता से ज्ञान लेने की होती है। आधुनिक वैज्ञानिक और दार्शनिक तर्क देते हैं, लेकिन वे किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंचते हैं। वे दो वकीलों की तरह हैं जो अदालत में बहस कर रहे हैं, कोई निष्कर्ष नहीं निकाला जाता है जब तक कि प्राधिकरण, न्यायाधीश द्वारा निर्णय नहीं दिया जाता है, और उनका फैसला उन्हें स्वीकार करना होगा। यह अंतिम है। तो हम कृष्ण के अधिकार को स्वीकार करते हैं, जिन्हें सभी आचार्यों, आध्यात्मिक शिक्षकों और शास्त्रों द्वारा अधिकार के रूप में स्वीकार किया जाता है। उसके अधिकार की पुष्टि होती है, और यदि हम उसके निष्कर्ष निकालते हैं तो हमें लाभ होता है। अन्यथा यदि हम अपने सीमित ज्ञान के साथ बहस करते रहें तो हम निष्कर्ष को नहीं समझ सकते।
यदि आप भ्रमित हैं तो आपको उचित अधिकार स्वीकार करना चाहिए, और वो हैं कृष्ण। लंदन के पास इस्कॉन के यूरोपीय मुख्यालय के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका से निकलने से पहले श्रील प्रभुपाद न्यूयॉर्क में हरे कृष्ण भवन का दौरा करने के लिए रुके। 16 जुलाई को एसोसिएटेड प्रेस के जॉर्ज ऑरवेल एक इंटरव्यू करने आए थे। एसोसिएटेड प्रेस के जॉर्ज ऑरवेल ने एक साक्षात्कार के दौरान प्रभुपाद की टिप्पणियों को नोट किया। श्री ऑरवेल, क्या आप कह रहे हैं कि यह भौतिक जीवन एक दुष्ट जेल की तरह है और वास्तविक लक्ष्य दूसरा जीवन है? श्रील प्रभुपाद, हाँ, अब आप समझ गए हैं। बार बार जन्म, रोग, बुढ़ापा और मृत्यु के साथ यह भौतिक जीवन वांछनीय जीवन नहीं है। इस जेल में रहना वांछनीय नहीं है। मिस्टर ऑरवेल, दूसरे शब्दों में, एक अर्थ में, इस जीवन, इस दुनिया को त्याग देना चाहिए। श्रील प्रभुपाद, अस्वीकार नहीं समझें। श्री ऑरवेल, कि यह एक अच्छा जीवन नहीं है? श्रील प्रभुपाद, कि यह एक अच्छा जीवन नहीं है। भौतिक संसार का अर्थ है स्वयं के साथ शरीर की झूठी पहचान। मिस्टर ऑरवेल, अच्छा, क्या इस जीवन को बेहतर बनाने की कोशिश करना महत्वपूर्ण नहीं है ताकि यह जेल न हो? श्रील प्रभुपाद, हाँ, और इसे सुधारने का अर्थ है यह समझना कि मैं जेल का व्यक्ति नहीं हूँ, मैं स्वतंत्रता का व्यक्ति हूँ। परेशानी यह है कि लंबे समय तक जेल में रहने के बाद व्यक्ति यह सोचने लगता है, जेल के बाहर मैं नहीं रह सकता। श्री ऑरवेल, ठीक है, मुझे आशा है कि हम सभी किसी न किसी तरह इससे बाहर निकलेंगे। श्रील प्रभुपाद, हाँ, और इसीलिए हम कैदियों को शिक्षित करने का प्रयास कर रहे हैं, जेल के भीतर तुम्हारा जीवन परिपूर्ण नहीं है, आपका संपूर्ण जीवन जेल के बाहर है, यह हमारी शिक्षा है। मिस्टर ऑरवेल, जेल में जीवन परिपूर्ण नहीं हो सकता? श्रील प्रभुपाद, नहीं, लेकिन जब हम उन्हें निर्देश देने की कोशिश करते हैं तो जेल के लोग सोच रहे होते हैं, यह क्या है? वह जेल के जीवन को बेहतर बनाने के लिए काम नहीं कर रहा है, वे इतने मूर्ख और दुष्ट हैं कि वे यह नहीं समझ सकते कि कोई जेल से बाहर रह सकता है। मिस्टर ऑरवेल, यदि आप जेल में जीवन भर काम नहीं कर रहे हैं तो आप यहाँ क्यों हैं? श्रील प्रभुपाद, मान लीजिए कि कोई व्यक्ति जेल गया है और वह सुधर जाता है, वह कैदियों को शिक्षा देने का कार्य कर सकता है, मेरे प्यारे भाइयों, यह जीवन अच्छा नहीं है, ईमानदार बनो, तब तुम जेल से छूट जाओगे और वापस नहीं लौटोगे। इसलिए बाकी कैदी मेहनत कर रहे हैं, वे ईंट पत्थर मार रहे हैं, लेकिन उसकी सलाह मानने के बजाय वे उससे नाराज हो गए, यह आदमी ईंटें नहीं ठोक रहा है, वह सिर्फ बात कर रहे हैं। मिस्टर ऑरवेल, दूसरे शब्दों में, आपको लगता है कि लोगों को दुनिया में जो कुछ भी कर रहे हैं उससे दूर हो जाना चाहिए? श्रील प्रभुपाद, नहीं, गलत मत समझो। जब तक आप जेल में हैं, आपको जेल के सिद्धांतों के अनुसार काम करना होगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जेल की जिंदगी अच्छी नहीं होती, बस इतना ही नहीं। मिस्टर ऑरवेल, ठीक है, जब आप ईंटों को हथियाने वाले पुरुषों को निर्देश देते हैं तो क्या वे भी अपने हथौड़े डालने जा रहे हैं?
श्रील प्रभुपाद, नहीं, उन्हें इसकी आवश्यकता नहीं है। समझने की कोशिश करें। वे हथौड़े से मारते रह सकते हैं, लेकिन उनका ज्ञान पूरा होगा। कम से कम उन्हें तो पता होना ही चाहिए, हथौड़ा मारना हमारा असली काम नहीं है, यह हमारी सजा है, वही ज्ञान है। मिस्टर ऑरवेल, क्या यह इसे देखने का एक नकारात्मक तरीका नहीं है? श्रील प्रभुपाद, नकारात्मक क्यों? यह एक सकारात्मक समझ है। यदि आप पीड़ित हैं, और मैं कहता हूँ पीड़ित न हो, तो क्या वह नकारात्मक है या वह सकारात्मक है? मिस्टर ऑरवेल, दुनिया में काम जरूरी क्यों पीड़ित है? यह दर्द और खुशी का मिश्रण है। इसे सभी सजा के रूप में देखना नकारात्मक लगता है। श्रील प्रभुपाद, यही कारण है कि लोग कृष्ण भावनाभावित पुरुषों से ईर्ष्या करते हैं। लोग कहते हैं, ये आदमी हमारी तरह हथौड़े नहीं मार रहे हैं। उन्हें यह सोचना चाहिए कि हमारे हथौड़े से मारने का कोई मूल्य नहीं है। ऐसे में ज्यादातर लोग सोचते हैं कि हथौड़े से मारना ही जिंदगी का असली धंधा है। तो हमारा व्यवसाय उन्हें शिक्षित करना है। आपका हथौड़ा मारना आपका वास्तविक व्यवसाय नहीं है। स्वतंत्रता आपका वास्तविक व्यवसाय है। उद्धरण चिन्ह।